Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, HPSC PGT Commerce का एग्जामिनेशन काफी पास आ चुका है। अराउंड 15 डेज का समय इस एग्जामिनेशन को कंडक्ट होने में, और I am sure आपको भी थोड़ी सी टेंशन, थोड़ी सी नर्वसनेस भी जरूर हो रही होगी और होनी भी चाहिए because you are a serious aspirant और आप इस एग्जामिनेशन के लिए काफी समय से अच्छे से तैयारी करते हुए आ रहे हैं। तो अभी आपके साथ इस छोटे से सेशन में डिस्कस करेंगे कि आगे आपको किन चीजों का ध्यान रखना है, 15 डेज के लिए क्या स्ट्रेटेजी आपकी होनी चाहिए। सो, प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो you must have this belief, अपने आप पे भरोसा रखना है कि you can crack this examination in 15 days. अगर आपने अपने मन में भरोसा रखा, कहा जाता है कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत। अगर आपने मन में ये ठान लिया है कि मुझे ये एग्जामिनेशन किसी भी हाल में क्रैक करना है और जो भी हो मैं इस एग्जामिनेशन में अपने जो स्कोर है उसे बेहतर करके रहूँगा, रहूँगी, तो आप इस एग्जामिनेशन को क्रैक कर लेंगे। और अगर आपको लगता है कि एग्जामिनेशन आप नहीं क्रैक कर पाएँगे, आपने अपने मन में हार मान ली है, तो फिर ये एग्जामिनेशन आपका नहीं होने वाला। तो सबसे पहले तो अपने ऊपर भरोसा रखिए। अगर आपने अभी तक बहुत सारी पढ़ाई करी है तो बहुत अच्छी बात है। अगर अभी तक आप अच्छे से पढ़ाई नहीं कर पाए हैं तो अभी भी 15 डेज आपके पास है और इसमें आप अपना जी जान लगा दो ताकि एग्जामिनेशन वाले दिन आपके माइंड में कोई रिग्रेट ना रह जाए और अच्छे से तैयारी आप अभी करके जाइए। अभी अगर आप थोड़ा सा डेडिकेटेड हो जाएँगे, टाइम लगाएँगे एग्जामिनेशन के लिए और जो मैं चीजें आपको बताऊँगा वो करेंगे, आपके सिलेक्शन के चांसेस काफी ज्यादा यहाँ पे इंप्रूव हो जाएँगे। और प्यारे दोस्तों, पैनिक तो बिल्कुल नहीं करना है। अब कई ऐसे फ्रेंड्स होंगे मेरे जो कि थोड़ा सा पैनिक होना स्टार्ट कर गए होंगे। उन्हें पहले लग रहा होगा सब हो जाएगा, ठीक है मुझे चीजें आती है, बट अभी एकदम से एग्जामिनेशन आ गया है तो और वो अपनी नोट्स वगैरह उठा के देख रहे होंगे या फिर एमसीक्यूज देख रहे होंगे, और अगर वो नहीं हो रहे तो पैनिक मोड में आ जाएँगे, बिल्कुल घबरा जाएँगे, समझ नहीं आएगा, बिल्कुल कॉन्फिडेंस लूज कर जाएँगे। तो आपको बिल्कुल कॉन्फिडेंस यहाँ पे लूज नहीं करना है। कॉन्फिडेंस को कैसे मेंटेन करना है वो मैं आपको आगे बताऊँगा। पैनिक बिल्कुल नहीं करना है, पेशेंस के साथ अपने माइंड को यहाँ पे काम रख के अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू आपको करना है। ये 15 डेज काफी ज्यादा क्रूशियल है और अगर आपने इन 15 डेज को सही से यूटिलाइज नहीं किया तो हो सकता है ये एग्जामिनेशन में आप नेक्स्ट स्टेज तक ना पहुँच पाए। आने वाले 15 डेज के लिए एक टाइम प्लान आपको बना लेना है और उनमें किन चीजों को ध्यान में रखना है वो अभी मैं आपको बताने वाला हूं। तो प्यारे दोस्तों, आपको पैनिक को कम करने के लिए सबसे पहली चीज तो ये करनी है कि कॉपी पेन उठा लेना है और एक 15 डेज का टाइम प्लान अपने पास बना लेना है और उसमें डे वाइज आपको प्लानिंग करनी है कि क्या-क्या चीजें आप करने वाले हैं इन 15 डेज के अंदर।
सबसे पहला काम तो ये होना चाहिए कि जो सिलेबस अगर आपका कुछ रह गया तो आप उसे फटाफट से कंप्लीट कर लो। I am sure अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट है तो सिलेबस तो ज्यादा कुछ नहीं बचा होगा, तो फटाफट से आप उसे एक दो दिन लगा के कंप्लीट कर लो और अपने प्रैक्टिस मोड पे आप आ जाओ, प्रैक्टिस मोड पे शिफ्ट हो जाओ। अगर अभी तक आप साथ-साथ प्रैक्टिस कर रहे थे तो बहुत अच्छी बात है, अगर अभी तक आपने कोई प्रैक्टिस नहीं करी है तो प्रैक्टिस मोड पे आना आपके लिए बहुत बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि एग्जामिनेशन के अंदर तो एमसीक्यूज आएंगे और अगर आपको एमसीक्यू सॉल्व करने नहीं आ रहे हैं तो फिर आप नेक्स्ट स्टेज पे नहीं पहुंच पाएंगे। तो इसीलिए आप अभी प्रैक्टिस मोड पे शिफ्ट हो जाइए, सवालों की प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए। जितने ज्यादा सवाल आप लगाएंगे, जितने ज्यादा एमसीक्यूज आप लगाएंगे, उससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा और आपका जो पैनिक है वो यहाँ पे कम होगा, टेंशन नर्वसनेस आपकी कम होगी। प्रैक्टिस कहां से करें? आप जो है Previous year के सवालों को सॉल्व कीजिए, एचपीएससी के तो नहीं मिलेंगे बट एचटेट वाले सवालों को सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा जो और एग्जाम्स होते हैं PGT के, जैसे केवीएस है, एनवीएस है और जितने भी एग्जामिनेशंस हैं, हमारा क्वेश्चन बैंक अगर आपके पास है तो उसमें आपको ये सारे पेपर भी मिल जाएंगे और अलग से प्रैक्टिस के लिए मॉक्स भी मिल जाएंगे, तो आप उसका, उसका भी बेनिफिट यहाँ पे ले सकते हैं, उसको भी यूटिलाइज कर सकते हैं। तो प्रैक्टिस मोड में आना बहुत जरूरी है और अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो उससे आपका रिवीजन भी इनडायरेक्टली होता रहेगा। कई बार ऐसा होता है कि अगर हम रिवीजन के लिए अपनी किताबें उठाते हैं, नोट्स उठाते हैं, वीडियोस को देखते हैं, तो हमें लगता है हमें सब चीजें आती है, बट जब एमसीक्यू सॉल्व करने बैठते हैं तो हमें असल मायने में जानकारी होती है कि क्या चीज आती है और क्या चीज नहीं आती, तो पता चलता है कि हम कितने पानी में हैं। और इसीलिए सीधा रिवीजन करने की बजाय आप एमसीक्यूज के थ्रू रिवीजन करो, that is going to be more effective way of revising and practising. इसके अलावा बहुत सारे फैक्ट्स आपकी प्रिपरेशन के दौरान आपके सामने आए होंगे, तो सारे फैक्ट्स को नोट डाउन कर लीजिए। अभी आप प्रैक्टिस करेंगे, रिवीजन करेंगे, उसमें भी बहुत सारे फैक्ट्स आएंगे, तो सारे फैक्ट्स को नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ऐसे एग्जामिनेशंस में कई बार सीधे-सीधे फैक्ट भी आ जाते हैं। कई बार तो सीधा-सीधा ये पूछ लेते हैं कौन सी किताब किसने लिखी, कौन सी डेफिनेशन किसने दी, कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड किससे जुड़ा हुआ है। तो ये सब चीजों को हैंडल करने के लिए आपको ये सारे फैक्ट्स याद रखने होंगे और फैक्ट्स याद जितने मर्जी कर लो, बट जब तक एग्जाम से दो तीन दिन पहले उनको नजर ना लगाई जाए, उनको एक बार दोबारा से याद ना किया जाए, तो एग्जामिनेशन के समय कंफ्यूजन हो जाता है, याद नहीं आते हैं। तो सारे फैक्ट्स अगर नोट डाउन होंगे तो आप एग्जाम से पहले एक बार उन्हें अच्छे से देख लेंगे, तो एग्जाम में दिक्कत नहीं आएगी। तो 15 डेज का टाइम प्लान आपका इस तरीके से होना चाहिए, उसमें ये सब चीजें होना चाहिए। The most important element is practice. अगर प्रैक्टिस नहीं इंक्लूड किया तो फिर प्यारे दोस्तों इस एग्जामिनेशन को क्रैक करने में आपको काफी दिक्कत आ सकती है, तो प्रैक्टिस को तो जरूर इंक्लूड कीजिएगा।
एंड प्यारे दोस्तों, हमारे पास काफी सारी रिक्वेस्ट भी आ रही थी कि सर YouTube पे कुछ प्रैक्टिस के लिए एमसीक्यूज लेकर आइए, तो अभी हम आपके लिए YouTube पे एक एमसीक्यू रिवीजन सीरीज भी स्टार्ट कर रहे हैं स्पेशली फॉर दिस एग्जामिनेशन। तो उसका जो शेड्यूल है हम अभी YouTube पे पोस्ट कर देंगे और होपफुली नेक्स्ट 1 टू 2 डेज के अंदर उस सीरीज को भी स्टार्ट कर देंगे। तो ये सारी डिटेल्स आपको हमारे YouTube चैनल पे मिल जाएगी और फटाफट से हमारा जो प्रैक्टिस है वो हम यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे। इसके अलावा भी हमारे YouTube पे एक प्लेलिस्ट बना हुआ है PGT Commerce करके, और उसमें PGT Commerce के लिए बहुत सारे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करा रखी है ऑलरेडी। तो अगर आपको अच्छा लगता है कि वीडियो के थ्रू प्रैक्टिस हो जाए, आपकी वो इजी तरीके से प्रैक्टिस हो जाती है, रिवीजन हो जाती है, तो आप उसे भी बिंज वॉच कर सकते हैं, उसे भी देख सकते हैं और उससे भी आपकी प्रैक्टिस काफी अच्छे से यहाँ पे हो जाएगी। एंड माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है कि जो रिमेनिंग प्रिपरेशन है या फिर प्रैक्टिस के लिए आप Everstudy Classes के साथ जुड़ना चाहते हैं तो you can definitely join with us. 40% off सभी कोर्सेज पे चल रहा है जो PGT Commerce से जुड़े हुए हैं। PGT प्रोमो कोड अगर आप अप्लाई करेंगे, PGT 40 प्रोमो कोड अगर आप अप्लाई करेंगे तो ये डिस्काउंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। So thank you my dear friends, this is all for today. जल्दी मिलेंगे YouTube प्रैक्टिस सेशंस के अंदर। All the best, bye, take care.